नमस्कार, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग PRACTICE SET 1 पर बात करेंगे, जिसमें Railway NTPC और ग्रुप डी का क्वेश्चन रहेगा। दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर ज़्यादा मैं फोकस करता हूं, इसलिए आप लोगों का जो आप PRACTICE SET हम लोग कर रहे हैं वो सो PRACTICE SET रहेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रहेगा और वो भी चैप्टर वाइज हम लोग PRACTICE SET करेंगे। हाँ दोस्तों, चैप्टर वाइज PRACTICE SET करेंगे, वो भी प्रीवियस ईयर। और आपको जो इसमें क्वेश्चन रहेगा वो साइंस और जीके का क्वेश्चन रहेगा। तो आपको क्वेश्चन देख करके पता चल जाएगा कि आपके लिए क्वेश्चन कितना इम्पोर्टेंट है। तो चलिए पहले हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, तो फिर आप लोगों से हम बातें करेंगे। ओके दोस्तों, चलिए पहले क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है भार का एसआई मात्रक क्या है। हाँ दोस्तों, भार का एसआई मात्रक क्या है? तो भार का एसआई मात्रक हो जाएगा न्यूटन। क्या हो जाएगा दोस्तों? न्यूटन। भार का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? न्यूटन हो जाएगा। आप देख करके यहाँ से पता कर सकते हैं कि यह क्वेश्चन कितना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर एग्जाम में पूछा हुआ है और ये किस एग्जाम में पूछा है और किस तारीख को पूछा है वो भी मेंशन है। तो आपको इससे पता चल जाएगा कि ये क्वेश्चन का इम्पोर्टेंट कितना है। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है संवेग की इकाई क्या है। हाँ दोस्तों, संवेग की इकाई क्या है? तो संवेग की इकाई हो जाएगा केजी मीटर पर सेकेंड। क्या हो जाएगा दोस्तों? KG metre per second. Option B हो जाएगा सही उत्तर। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपको विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है। क्या क्वेश्चन कह रहा है? विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? कूलम्ब। क्या हो जाएगा दोस्तों? कूलम्ब। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? तो कूलम्ब हो जाएगा। यहाँ आप देखिए कि यह क्वेश्चन कितना इम्पोर्टेंट है, आपको यहाँ से पता चल जाएगा। देखिए कितना एग्जाम में और कितना बार रिपीट किया है यह क्वेश्चन, तो आपको क्वेश्चन का इम्पोर्टेंट पता चल जाएगा। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो जाइए टेलीग्राम पर, वहाँ Career Education सर्च कर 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 उस ग्रुप में ऐड हो जाइए, या मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, वहाँ से भी आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, हम्म, प्रकाश बरस निम्नलिखित में से किसकी इकाई है। हाँ दोस्तों, प्रकाश बरस निम्नलिखित में से किसकी इकाई है, यह क्वेश्चन कह रहा है। तो इसका उत्तर हो जाएगा दूरी की। किसकी इकाई है दोस्तों? दूरी की। प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? तो दूरी की इकाई है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है। हाँ दोस्तों, प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है या क्या है, तो प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या हो जाएगा, ओम हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, ओम। तो प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है, तो ओम है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एसआई प्रणाली में प्रतिबल की माप की इकाई है। हाँ दोस्तों, एसआई प्रणाली में प्रतिबल की माप की इकाई है तो क्या है, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। क्या है दोस्तों, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है। ओके दोस्तों, दोस्तों यहाँ से आपको पता चल रहा होगा कि क्वेश्चन का कितना इम्पोर्टेंट है। अगर आपको अभी तक अंदाज़ा नहीं हुआ है तो आप उठिए, जागिए, क्योंकि आपके लिए एक एक क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है। और मैं वही क्वेश्चन PRACTICE SET अभी आप लोगों को करा रहा हूँ जो एग्ज़ाम में हर हाल में इस तरह से क्वेश्चन पूछ रहा है। और इस तरह से क्वेश्चन तो पूछने का हर एग्ज़ाम में आजकल ट्रेंड चल गया है। वही क्वेश्चन मैं आप लोगों का प्रैक्टिस करा रहा हूँ। अगर आप लोगों को बेनिफिट हो रही है इस तरह से क्वेश्चन से तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह का कभी भी मैं PRACTICE SET वीडियो अपलोड करूँ ऐसे ही तो मैं पर डे एक वीडियो अपलोड करते रहूँगा। और आप लोग कमेंट कर कर के कहिए, बताइए कि आप लोगों के और PRACTICE SET किस टॉपिक पर चाहिए। अगर आपको स्टैटिक जीके भी मजबूत करना है तो उस पर भी मैं विचार विमर्श कर रहा हूं कि एक PRACTICE SET वह भी आपको कराया जाए, जिससे आप लोगों का स्टैटिक जीके क्लियर हो जाए और इधर से साइंस क्लियर हो जाए। तो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है इस तरह से क्वेश्चन और अगर आपको स्टैटिक जीके पर PRACTICE SET करना है तो आप कमेंट कर करके बताइए कि आपको कैसे वीडियो लगता है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है। क्या क्वेश्चन कह रहा है, पहले आप क्वेश्चन को समझिए। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा दोस्तों, एम्पियर हो जाएगा। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा, तो एम्पियर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थोड़ा मैं क्वेश्चन छोटा कर देता हूं ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत नहीं हो। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से, हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से किसकी कोई इकाई नहीं है। ये चार जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से किसकी कोई इकाई नहीं है, तो सापेक्षिक घनत्व की कोई इकाई नहीं है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा राइट उत्तर। हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से किसकी कोई इकाई नहीं है, तो सापेक्षिक घनत्व का कोई इकाई नहीं है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से, हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से डैश अदिश राशि नहीं है। ये चार जो ऑप्शन है इसमें से कौन अदिश राशि नहीं है, नहीं पूछ रहा है, अदिश राशि नहीं है, तो बल जो है वो अदिश राशि नहीं है। हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से डैश अदिश राशि नहीं है, तो बल जो है वो अदिश राशि नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एम्पियर सेकेंड किसकी इकाई है? हाँ दोस्तों, एम्पियर सेकेंड किसकी इकाई है? तो एम्पियर सेकेंड आवेश की इकाई है। किसकी इकाई है दोस्तों? आवेश की इकाई है। एम्पियर सेकेंड किसकी इकाई है? तो आवेश की इकाई है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गैलन सामान्यतः डैश में इस्तेमाल किया जाता है। हाँ दोस्तों, गैलन सामान्यतः डैश में इस्तेमाल किया जाता है। किसमें इस्तेमाल किया जाता है गैलन का? तो गैलन का आपको आयतन की माप के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। किसमें इस्तेमाल किया जाता है गैलन का? तो आयतन की माप के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों मैं एक क्वेश्चन दो बार तीन बार रिपीट कर रहा हूं ताकि आपको एक बार ही वीडियो देखने से सारा क्वेश्चन याद हो जाए। और हम लोग वो क्वेश्चन कर रहे हैं जो क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सारा क्वेश्चन हर एग्जाम में आजकल ट्रेंड हो चुका है क्वेश्चन पूछने का, वही क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं। अगर अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो आपसे मिस ना हो, इसी तरह का वीडियो आपको पर डे नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस चैनल को जुड़िए, इस चैनल से जुड़िए। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अनौपचारिक रूप से खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए लंबाई की कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो प्रकाश बरस का प्रयोग किया जाता है। कौन सी लंबाई का प्रयोग किया जाता है? तो प्रकाश बरस की प्रयोग किया जाता है। यह क्वेश्चन मैं फिर रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है अनौपचारिक रूप से खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो प्रकाश बरस का प्रयोग किया जाता है। कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो प्रकाश बरस का प्रयोग किया जाता है। ओके, उम्मीद किए हुए कि ये क्वेश्चन याद हो गया होगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दबाव की एसआई इकाई क्या है? क्वेश्चन क्या कह रहा है? दबाव की एसआई इकाई क्या है? तो दबाव की एसआई इकाई हो जाएगा न्यूटन प्रति वर्ग मीटर स्क्वायर। क्या हो जाएगा दोस्तों? न्यूटन प्रति वर्ग metre square. Okay, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दाब का, हाँ दोस्तों, दाब का एसआई मात्रक क्या है? तो दाब का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? पास्कल। क्या हो जाएगा दोस्तों? पास्कल हो जाएगा। तो आपको राइट आंसर सी हो जाएगा, ऑप्शन सी। दाब का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? तो पास्कल हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हम्म पृथ्वी डैश पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट है। क्या क्वेश्चन कह रहा है? डैश पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट है। तो कौन है?
एस्ट्रोनॉमिकल। कौन है दोस्तों? एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। तो ऑप्शन बी हो जाएगा आपका राइट उत्तर। डैश पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट है, तो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बल यानी कि फोर्स की एसआई यूनिट क्या है? तो बल की एसआई यूनिट क्या है? तो न्यूटन है। क्या है दोस्तों? न्यूटन। बल यानी कि फोर्स की एसआई यूनिट क्या है? तो न्यूटन है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विस्थापन। क्या क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों? विस्थापन की एसआई इकाई क्या है? तो विस्थापन की एसआई इकाई क्या हो जाएगा? मीटर। क्या हो जाएगा दोस्तों? मीटर। तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका सही उत्तर। विस्थापन का या विस्थापन की एसआई यूनिट या इकाई क्या है? तो मीटर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विभवांतर की एसआई इकाई क्या है? हाँ दोस्तों, विभवांतर की एसआई इकाई क्या है? तो विभवांतर की एसआई इकाई वोल्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? वोल्ट। विभवांतर की एसआई इकाई क्या है? तो वोल्ट हो जाएगा, वोल्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है शक्ति, शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय यानी कि एसआई इकाई क्या है? शक्ति की एसआई इकाई क्या है? तो शक्ति की एसआई इकाई हो जाएगा वाट। क्या हो जाएगा दोस्तों? वाट हो जाएगा। तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका सही उत्तर। शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई क्या है या अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या है? तो वाट हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन दोस्तों कितना एग्जाम में रिपीट किया है, तो आप क्वेश्चन का इम्पोर्टेंट समझिए और विशेष ध्यान देकर पढ़िए यह सारा क्वेश्चन, क्योंकि यह इससे आपको हंड्रेड परसेंट दो या तीन क्वेश्चन पक्का है कि क्वेश्चन रिपीट करेगा, जो हम लोग PRACTICE SET अभी कर रहे हैं। दोस्तों यह PRACTICE SET बहुत दिन तक चलते रहेगी, जब तक आप लोग चाहिएगा तब तक यह PRACTICE SET चलते रहेगी। तो मैं सोच रहा हूँ कि और सारा जैसे कि स्टैटिक जीके हुआ या फिजिक्स का हुआ, अभी तो हम लोग फिजिक्स का कर रहे हैं जिसमें आप लोगों का जैसे कि रीजनिंग का भी PRACTICE SET सोच रहा हूँ लाने के लिए। तो अगर आप लोगों का ऐसा क्वेश्चन अगर चाहिए PRACTICE SET के थ्रू, तो आप लोग कमेंट कर कर के बताइए कि ऐसा PRACTICE SET करना है या नहीं करना है। अगर आप लोग कहिएगा तभी हम लाएंगे, अन्यथा फिर फिजूल की PRACTICE SET लाने से क्या फ़ायदा जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट नहीं हो। तो आप लोगों को कमेंट कर करके बताइए कि आप लोगों का ऐसा PRACTICE SET चाहिए कि नहीं चाहिए। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है जी के मान की एसआई इकाई वही है जो डैश की एसआई इकाई है। हाँ दोस्तों, जी के मान की इकाई वही है जो डैश की एसआई इकाई है। तो किसकी है? त्वरण की। त्वरण की एसआई इकाई और जी का एसआई इकाई दोनों सेम ही हैं, यही क्वेश्चन कह रहा है। क्वेश्चन मैं फिर पढ़ा, पढ़ रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है जी के मान की एसआई इकाई वही है जो डैश की एसआई इकाई है। तो त्वरण की इकाई है। त्वरण की इकाई या जी की एसआई इकाई क्या है? तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में। क्या है दोस्तों? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो आंसर डी हो जाएगा आपको राइट आंसर।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन भौतिक मात्राओं की इकाई समान है? हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से किन या किन भौतिक मात्राओं की इकाई समान है, यह चार ऑप्शन में से आपको चुनना है। निम्नलिखित में से किन भौतिक मात्राओं की इकाई एक समान है या समान है? तो कार्य और ऊर्जा की एसआई इकाई एक समान है। क्या है दोस्तों? कार्य और ऊर्जा की इकाई एक समान है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर की एसआई इकाई क्या है? हाँ दोस्तों, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर की एसआई इकाई क्या है? तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक है। क्या है दोस्तों? गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक हैं। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है? क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है? तो ओम मीटर है। क्या है दोस्तों? ओम मीटर है। प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है? तो ओम मीटर है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा सही उत्तर। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है डैश चाल की अंतर्राष्ट्रीय यानी कि एसआई इकाई है। हाँ दोस्तों, डैश चाल की एसआई इकाई है तो मीटर स्क्वायर, सॉरी दोस्तों मीटर पर स्क्वायर, हाँ सॉरी स्क्वायर नहीं होगा, मीटर पर सेकेंड। हाँ दोस्तों, चाल की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई है तो मीटर पर सेकेंड। क्या है दोस्तों? मीटर पर सेकेंड। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किन दो भौतिक राशियों की इकाई एक ही है? तो आपको बल और भार का एसआई इकाई एक ही है। हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से किन दो भौतिक राशियों की इकाई एक ही है? तो बल और भार की। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है डैश की एसआई इकाई जूल पर सेकेंड है। हाँ दोस्तों, जल की एसआई इकाई जूल पर सेकेंड है। किन की है? तो आपको शक्ति की। किसकी है दोस्तों? शक्ति की। डैश की एसआई इकाई जूल पर सेकेंड है तो शक्ति की इकाई जूल पर सेकेंड है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है त्वरण की एसआई इकाई क्या है? क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? त्वरण की एसआई इकाई क्या है? तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्या है दोस्तों? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। त्वरण की एसआई इकाई क्या है? तो metre per second square. Okay, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तो रहा नहीं दोस्तों, हम लोग तीस तीस क्वेश्चन का PRACTICE SET कर रहे हैं। आज PRACTICE SET 1 था जिसमें तीस क्वेश्चन हम लेकर आए हुए थे। इसी तरह का आपको रोज़ दिन एक PRACTICE SET तीस तीस क्वेश्चन का मिलते रहेगा। यह तीस क्वेश्चन को आप रिवाइज करिए क्योंकि यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं वही क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं जो क्वेश्चन हर एग्ज़ाम में आजकल ट्रेंड है, हर एग्ज़ाम में पूछने की मैक्सिमम चांस हैं, तो वही क्वेश्चन हम लेकर आ रहे हैं। ओके दोस्तों, चलिए आपसे नेक्स्ट PRACTICE SET पर मैं बात करूंगा। ओके दोस्तों, मन लगाकर पढ़िए और अपने माता पिता का नाम रोशन।